गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी कक्षा पाँच की पाठ्य पुस्तक रिमझिम, उसका पाठ नंबर तेरह Swami ki Dadi, उसका रिवीजन करेंगे प्यारे बच्चों। पार्ट नंबर टू, ठीक है। पार्ट नंबर वन चुके हैं कि स्वामी अपनी दादी के साथ वहाँ पे रहता है उसके कमरे में, ठीक है। और स्वामी अपनी दादी को अपने दोस्त राजम की कहानी सुनाना चाहता है, लेकिन दादी बीच बीच में दादा की कहानी शुरू कर देती है और ठीक और ठीक से वो जो स्वामीनाथन है उसकी कहानी को नहीं सुनती है। तो इस बात को लेकर कभी-कभी स्वामीनाथन चिढ़ जाता है। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों, ये दादी और पोते के बीच में की कहानी, उसमें दोनों किस तरह से एक दूसरे की जिद पर अड़े रहते हैं और अपनी बात बताने के लिए आतुर होते हैं, इसके बारे में लेखक ने सुंदर वर्णन किया है। तो आइए प्यारे बच्चों, इसका अगला जो पार्ट है भाग दो देखते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, आइए अब दादी आगे अपने दादा की कहानी बताते हुए क्या कहती है वो सुनिए। अन्य बच्चों के मुकाबले दसवां हिस्सा वक्त लेते थे और फिर उनके जवाब इतने सही होते थे कि कभी-कभी उनके अध्यापक उन्हें 200 नंबर तक दे देते थे। यानी दादी जो है वो बात को बढ़ा चढ़ा के कह रही है। उन्होंने एमए किया तो उन्हें इतना बड़ा मेडल मिला था। मैं कई सालों मैं कई सालों तक इसको गले में पहनती रही। पता नहीं मैंने कब उसे उतारा। हाँ, जब तुम्हारी बुआ पैदा हुई। नहीं, तुम्हारी बुआ नहीं, तुम्हारे पी याद आया, तब बच्चा दस महीने का था। अरे नहीं, मैंने पहले ठीक कहा था। तो दादी इस तरह से बात थोड़ी थोड़ी देर में भूल जाती है। कभी बुआ का नाम लेती है, कभी स्वामीनाथन के पिता का नाम ले, हालाँकि उसको पता नहीं, वो भूल चुकी है। अरे नहीं, मैंने पहले ठीक कहा था, तुम्हारी बुआ ही पैदा हुई थी।
हाँ वही, वह मेडल अब कहाँ है? मैंने वह तुम्हारी बुआ को दिया और बेवकूफ ने उसे गलवा कर चार चूड़ियाँ बनवा ली। और वह भी इतनी मामूली सी चूड़ियाँ कि मैं हमेशा कहती रही हूँ कि हमारे परिवार में उस जैसा महामूर्ख और कोई नहीं है। तो दादी प्यारे बच्चों, यहाँ पे जो दादा की बात कहते कहते उसे वो बात याद याद आ गई जब उनको मेडल मिला था और उस मेडल को दादी अपने गले में डालकर घुमा करती थी। लेकिन फिर उसने बुआ को यानी उनकी लड़की को ये मेडल दे दिया। तो उसने उस मेडल को गलवा कर यानी पिघला कर उसमें से चार चूड़ियाँ बनवा ली और वह वह भी मामूली सी चूड़ियाँ बनी थी। तो दादी इस बात को लेकर वो चिढ़ती है और उसे बुआ को यानी अपनी लड़की को महामूर्ख कहती है। इस प्रकार से दादी अपने दादा की कहानी स्वामीनाथन को बता रही है। अब बस भी करो दादी, तुम बेकार की पुरानी कहानियाँ सुनाती रहती हो। क्या तुम राजम के बारे में नहीं सुनना चाहती? अब स्वामीनाथन दादी की बातें सुन सुनकर थक गया है। अब वो अपनी बात सुनाना चाहती वो दादी से कहता है कि दादी, तुम अब बस करो, मैं राजम की कहानी तुम्हें सुनाना चाहता हूँ, क्या तुम सुनना नहीं चाहती? ऐसा उसने कहा। हाँ हाँ बोलो, दादी कह रही है। दादी, जब राजम छोटा सा लड़का था तो उसने शेर मारा था, तो उसने शेर मारा था। अब राजम की कहानी जो है वो सुना रहा है। सच, बड़ा बहादुर लड़का है। तुम ये बात मुझे खुश करने के लिए कह रही हो, तुम्हें यकीन नहीं हुआ होगा। नाथन ने बड़े उत्साह से कहानी शुरू की। स्वामीनाथन अपने दोस्त राजम की कहानी सुना रहा है। वो कहता है कि जब वो छोटा था तो उसने शेर मारा था। ठीक है, तो दादी कहती है कि बहुत बहादुर लड़का है। तो आगे वो बताए कि तुम मुझे खुश करने के लिए कह रही हो, तुम्हें यकीन नहीं हो रहा ना? लेकिन स्वामीनाथन आगे बता रहा है, स्वामीनाथन ने बड़े उत्साह से कहानी शुरू की। राजम के पिता एक जंगल में डेरा डाले हुए थे। राजम उनके साथ था।
अचानक दो शेर उन पर झपटे और एक ने पीछे से हमला करके पिता को गिरा दिया, दूसरे ने राजम का पीछा किया। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, ये जो स्वामीनाथन है, उसने राजम की कहानी सुनी हुई थी और वो किस तरह से शेर को उसने मारा था, वो पूरी डिटेल में बात यानी कहानी बता रहा है। वो कहता है कि वो एक बार अपने पिता, उसके पिता पुलिस अधीक्षक थे और वो जंगल में उनकी ड्यूटी लगी हुई थी तो वहाँ पे गए थे। उस वक्त उस वक्त राजम उनके साथ था और अचानक से उन पर दो शेरों ने हमला किया था और एक ने राजम का पीछा किया था। तो राजम इस बात को लेकर कह रहा है अपने, है जो दोस्त, यानी कि राजम जो है स्वामीनाथन का दोस्त का दोस्त है और स्वामीनाथन ये कहानी अपनी दादी को बता रहा है। तो एक जो शेर था उसने राजम का पीछा पीछा किया हुआ था, ठीक है। तो आगे देखते हैं। पीछा किया। राजम एक झाड़ी के पीछे छुप गया और वहीं से गोली चलाकर शेर को मार डाला। दादी, क्या तुम सो गई? उसने कहानी खत्म होने पर पूछा। नहीं बेटा। अच्छा बताओ कितने शेर आए थे? तो यहाँ पे जब स्वामीनाथन ने अपने दोस्त की कहानी शुरू की तो दादी उसे सुन रही थी या नहीं, इस बात को जानने के लिए उसने दादी से प्रश्न किया कि दादी बताओ तुम सो गई या जाग रही हो? अगर जागो अगर जागती है तो कितने शेर आए थे बताओ? दो शेर राजम पर झपटे थे, दादी ने जवाब दिया। दादी यानी कि गलत जवाब दे रही है कि दो शेर राजम पर झपटे थे। स्वामीनाथन दादी के गलत जवाब से चिढ़ गया, उसे गुस्सा आया। मैं तुम्हें इतनी जरूर मैं तुम्हें इतनी ज़रूरी बातें बता रहा हूँ और तुम नींद में न जाने क्या क्या उलझ जुलल कल्पना किए जा रही हो। अब मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊँगा। मैं जानता हूँ तुम क्यों ऐसा कर रही हो, हो। तुम राजम को पसंद नहीं करती। तो इस तरह से यहाँ पे जो स्वामीनाथन ने पूरी कहानी अपने दोस्त की बता रहा है और दादी जो है उसे ध्यान से नहीं सुन रही, इसलिए स्वामीनाथन दादी पर चिढ़ गया और कह रहा है कि तुम बात को इसलिए ध्यान से नहीं सुनती कि तुम्हें मेरा दोस्त राजम पसंद नहीं है, इसकी वजह से तुम ये बात मेरी नहीं सुन रही हो, तुम राजम को पसंद नहीं करती हो। अब दादी क्या कहती है सुनिए।
नहीं नहीं, यह तो बहुत प्यारा लड़का है, दादी ने बड़े विश्वास से कहा। दादी कहती है कि नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं है, राजम बहुत अच्छा लड़का है। उसने राजम को देखा तक नहीं था। स्वामीनाथन खुश हो गया। दूसरे ही क्षण उसके मन में एक नया संदेह पैदा। दादी शायद तुम्हें शेर की कहानी पर विश्वास नहीं हो रहा है। अब उसने खुश तो हो गया वो दादी के जवाब से, लेकिन वो फिर कह रहा है, उसे शक हो रहा है तो मन ही मन वो कह रहा है, संदेह पैदा हुआ कि दादी शायद तुम्हें शेर की कहानी पर विश्वास नहीं हो रहा है। वो कहता है कि शायद तुम्हें ये कहानी सच नहीं लगती है, ऐसा वो दादी से कह रहा है। मैं एक एक शब्द पर विश्वास करती हूँ, दादी ने स्वर में मिठास भरकर कहा। स्वामीनाथन को इससे खुशी हुई, लेकिन उसने चेतावनी के तौर पर जोड़ा, जो भी उसे झूठा कहेगा वह उसे गोली मार देगा। स्वामीनाथन अपनी दादी को चेतावनी दे रहा है कि जो भी अगर मेरे दोस्त राजम को झूठा कहेगा तो वो उसे गोली मार देगा। दादी ने इसका समर्थन किया और हरिश्चंद्र की कहानी सुनाने की बात कही बात कही, जो हरिश्चंद्र हमारे भारत देश का बहुत बड़ा सम्राट राजा हो चुका है, उसकी कहानी कहना शुरू की। जिसने वचन का पालन करने के लिए सिंहासन, पत्नी और बच्चे को खो दिया और अंत में उसे सब कुछ मिल गया। उसने कहानी आधी ही सुनाई थी कि स्वामीनाथन खर्राटे लेने लगा। दादी भी रुक रुक कर बोलने लगी, फिर वह भी सो गई। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, इस टॉपिक के अंदर Swami ki Dadi राइटर आर के नारायण ने बड़े ही सुंदर ढंग से एक दादी और पोते के बीच में किस प्रकार की बातचीत होती है और दोनों जिद्दी है, ठीक है, दोनों एक दूसरे की बात को सुनते हैं और संदेह भी करते हैं, विश्वास भी नहीं, और स्वामी तो वहां तक चिढ़ जाता है अपनी दादी के गलत जवाब से और चेतावनी तक दे देता है कि अगर मेरे दोस्त राजम को कोई झूठा कहेगा तो वो उसे गोली मार देगा। इस तरह से दादी उस पर पूरा समर्थन करती है और फिर दादी अपनी पुरानी जो कहानी है राजा हरिश्चंद्र की वो सुनाती है।
तो अब स्वामी छोटा बच्चा है, उसे भी नींद आ रही है और धीरे धीरे वो भी सो रहा है और दादी भी फिर सो जाती। ओके प्यारे बच्चों, सेंड कर दी गई है, उसमें से आप इसके प्रश्न और उत्तर तैयार कीजिए। Okay, thank you.